हेलो एवरीवन, आज की इस सेशन में हम लोग बात करेंगे भारत की मिट्टी के बारे में। और SSC GD 2025 आपका एग्ज़ाम है, यही हमारा टारगेट है। और मैं आपसे ये गारंटी देता हूँ कि अगर मिट्टी से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया तो यहाँ से बाहर बिल्कुल भी नहीं जाने वाला। और यहाँ पर हम लोग मिट्टी के मिट्टी टॉपिक को कंप्लीट करेंगे महत्वपूर्ण पॉइंट के साथ। तो बाकी तो आप सभी को पता ही है, हम लोग यहाँ पर टाइम ख़राब ना करते हुए अपने सीधे सीधे टॉपिक पर आते हैं और अपने इस टॉपिक के ऊपर बात करते हैं। मिट्टी के बारे में हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, सभी मिट्टी के बारे में हम लोग एक एक करके जानेंगे। तो पहली स्लाइड हमारी ये है कि पहले हम लोग मिट्टी के बारे में जान लेते हैं। जैसे हमारी भूमि की ऊपरी जो परत है, इसमें पेड़ पौधे उगाने के लिए, जो हमारे पेड़ पौधे होते हैं उनको उगाने के लिए प्रचुर मात्रा में खनिज पदार्थ की ये जो है रिक्वायरमेंट को पूरी करता है, यही मिट्टी कहलाती है। भूमि की सबसे ऊपरी परत जो पेड़ पौधों को उगाने के लिए आवश्यक खनिज आदि प्रदान करती है, ये मिट्टी कहलाती है। इसको मृदा भी कहते हैं। और देखो, अलग-अलग हमारे इतने हमारे देश में, हमारे भारत में आप लोग देखोगे अलग-अलग स्थान पर अलग-अलग टाइप की मिट्टी पाई जाती है। कहीं पर मरुस्थलीय मिट्टी होगी, कहीं पर जलोढ़ मिट्टी होगी, कहीं पर आपको दिखेगी लाल मिट्टी होगी, काली मिट्टी। ये अलग-अलग जगह पर अलग-अलग मिट्टी होती है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कहाँ पर कैसी मिट्टी होगी वो डिपेंड करता है कि वहाँ पर धरातलीय स्वरूप कैसा है, वहाँ की जलवायु कैसी है, वहाँ की वनस्पति कैसी है। ये हम ये मिट्टी जो है वो इन इन सारे फैक्ट पर निर्भर होती है कि वहाँ की धरातलीय स्वरूप, ये सारी जलवायु वगैरह वहाँ पर कैसी है, इसी तरह की मिट्टी वहाँ पर आपको पाई जाएगी। तो मिट्टी के अध्ययन को अगर मिट्टी के अध्ययन की अगर हम लोग बात करें तो स्टडी ऑफ soil को हम लोग कहते हैं पेडोलॉजी, और मृदा विज्ञान हम लोग हिंदी में इसको बोलते हैं। जो चीज़ मैं सर्किल कर रहा हूँ वो चीज़ आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है और इसको आपको ध्यान में रखना है। बस मैं आ, मतलब दोबारा मुझे कहने की ज़रूरत ना पड़े, मैं सर्कल करता हुआ उनको चलूँगा। भारतीय कृषि अनुसंधान ने भारत को भारत की मिट्टियों को आठ पार्ट्स में डिवाइड किया है और भारतीय अनुसंधान संस्थान परिषद ने कहा है कि हम मिट्टी को मिट्टी के आठ ही टाइप को लेकर चलेंगे। तो एग्जाम में अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि मिट्टी के कितने प्रकार है तो वहाँ पर आपको आठ आंसर देना है। आगे हम लोग बात करते हैं आठ जितने भी मिट्टी के आठ प्रकार हैं हम उनके सब के बारे में बात करेंगे। देखो, हो सकता है आपको पेन की आवाज़ आए इस टाइप से, या फिर जब मैं पेन को टैबलेट पर चलाता हूँ तो डोंट वरी भाई, इस चीज़ को एडजस्ट कर लेना। देखो, ये तो नेचुरल सी बात है, इसकी आवाज़ तो आएगी जब इस पर चलेगा, क्योंकि रिकॉर्डिंग ही वहाँ से होती है, माइक वगैरह सब यहीं पर सेट है, तो इससे आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं जलोढ़ मिट्टी के बारे में।
जलोढ़ मिट्टी को दोमट मिट्टी या फिर कछार मिट्टी भी कहते हैं। देखो जो सर्कल कर रहा हूँ बस वही आपको पॉइंट आउट करके रखना है, अपने माइंड में इस चीज़ को सेट कर लेना। ये आपको दोमट या फिर कछार मिट्टी के नाम से भी जलोढ़ मिट्टी को जाना जाता है। नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी को जलोढ़ मिट्टी कहते हैं। देखो मैं एक बार इसके बारे में आपका बता देता हूँ, फिर उसको डिटेल में समझाऊंगा। और ये मिट्टी हमारे इंडिया के 40% भागों पर पाई जाती है। देश के 40% भाग पर ये मिट्टी है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और ये तटीय मैदानों व डेल्टा प्रदेशों में अधिक मिलती है। इसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। जलोढ़ मिट्टी को दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, बांगर और खादर। इसको दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है, बांगर और खादर। ये पहला बांगर और दूसरा आपका खादर, ये आपको याद रखना है। बांगर मिट्टी कौन सी होती है? देखो जो प्रा, प्राचीन जलोढ़क मिट्टी होती है, जलोढ़क मतलब होता है नदियों के द्वारा उड़ाई गई मिट्टी। इसके बारे में भी हम लोग अभी डिटेल में बात करेंगे। इसकी उर्वरकता कम होती है और इसकी उर्वरकता बनाने के लिए हम लोग पेस्टी मतलब जो रासायनिक उर्वरक है उनका यूज़ करते हैं। खादर मिट्टी नवीन जलोढ़ होती है, ये मतलब काफ़ी ठीक ठाक होती है, बांगर की अपेक्षा काफ़ी उपजाऊ मिट्टी होती है। देखो बांगर और खादर में क्या अंतर है, मैं एक बार आपको यहाँ पर नई स्लाइड लेकर बताता हूँ। फॉर एग्जाम्पल ये हमारी नदी है, मान के चलो ये हमारी गंगा नदी है, ठीक है। गंगा नदी के आसपास खेत भी हैं और कुछ गांव भी है, तो आपको फॉर एग्जांपल सेट करके चलना है। मान के चलो गंगा यमुना से इस साइड में ये लगभग दो किलोमीटर का एरिया है। मैं फॉर एग्जांपल आपको से, मतलब सेट करके बता रहा हूँ कि ये भी दो किलोमीटर का दो किलोमीटर का एरिया है। आप लोग अगर यमुना या फिर जमुना किसी भी नदी के आसपास रहते होंगे तो आपको पता होगा कि बरसात के दिनों में नदियों में मतलब यूजुअली बाढ़ आती रहती है, और जब उनमें बाढ़ आती है तो नदी नदी वही जेन्युइन सी बात है, नदी से बाहर पानी निकलता है। तो साल में एक दो बार इस एरिए में, जो ये एरिया मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस एरिया में साधारण सी बात है कि यहाँ पर पानी निकल जाता है, हाँ, मतलब हर साल यहाँ पर पानी निकलता रहता है। और जब वो पानी निकलता है तो वो पानी अपने साथ कुछ मिट्टी भी लाता है और उस मिट्टी को इस एरिया पर उड़ा देता है। जैसे हम लोग चादर ओढ़ते हैं ना रात में सोते टाइम, ओढ़ना का मतलब होता है कहीं पर बिछा देना। तो ये पानी आता है और इस मिट्टी को यहाँ पर बिछा देता है, यानी कि ये मिट्टी यहाँ पर उड़ा देता है, उड़ा देता है, इसलिए हम इसको जलोढ़ कहते हैं, यानी कि जल के द्वारा उड़ाई गई मिट्टी ही जलोढ़ मिट्टी कहलाती है। तो जिस मिट्टी की हम लोग बात कर रहे हैं तो इसको हम लोग खादर कहते हैं, खादर, ठीक है। ये मिट्टी हुई खादर। अब बांगर की बात सुन लो, मैं यहाँ पर कलर चेंज कर लेता हूँ एक बारी।
हाँ ये रेड वाला सही रहेगा। बांगर की अगर मैं बात करूँ, देखो दो किलोमीटर से आगे की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर इस एरिया की मैं बात आपको कर रहा हूँ जो रेड कलर में मैंने यहाँ पर बनाया है। अब जाहिर सी बात है भाई, इतना पानी बाहर भी नहीं निकलेगा लगभग कि यह मतलब नदी से निकलकर पानी कितनी दूर जा सकता है। अब इस एरिया की अगर मैं बात करूँ, इस एरिया में पानी चार पाँच साल या दस साल में यहाँ पर जाता है, जब बहुत ही ज़्यादा बाढ़ आती है तो इस एरिया में पानी तब जाता है। और इस एरिया में पानी बहुत ज़्यादा दिनों मतलब दस साल में या फिर आठ नौ साल में जाने के बावजूद यहाँ की जो मिट्टी होती है वो इतनी उपजाऊ नहीं होती है। मतलब जल के द्वारा उड़ाई गई मिट्टी इतनी उपजाऊ नहीं होती है, क्योंकि वो दस बारह साल में उसकी जो उर्वरकता है वो ख़त्म होती चली जाती है। हालांकि इस एरिया में हर साल नई मिट्टी आती है, तो इसको हम लोग बांगर कहते हैं। अब मैं, मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा कि खादर और बांगर में क्या डिफरेंस है। बस ये जलोढ़ मिट्टी है दोनों, ये खादर थोड़ी मतलब बार बार इसके ऊपर जल के द्वारा मिट्टी उड़ाई जाती है, और जो बांगर है उसको कहीं मतलब बहुत ज़्यादा गैप उसमें आ जाता है। तो खादर और बांगर आपको समझ में आ गया। बांगर और खादर की हमने अभी बात कर ली, बा ये हम लोगों ने यहाँ पर देख लिया। देखो जलोढ़ मिट्टी में पोटास, फास्फोरिक अम्ल, चूना और कार्बनिक तत्व अधिक होते हैं। नाइट्रोजन और ह्यूमस की यहाँ पर कमी होती है, ठीक है। और शुष्क क्षेत्रों की अगर हम लोग बात करें, सूक्ष्म मतलब जो सूखे क्षेत्र होते हैं, इस प्रकार की मिट्टी में जो लवणीय होती है या क्षारा गुण भी पाए जाते हैं, जिन्हें स्थानीय भाषाओं में रेह या कल्लर मिट्टी कहते हैं। तो रेह या कल्लर मिट्टी भी इसका नाम है, आप लोग इसको कह सकते हो। ये सूखे एरिया में होती है, जहाँ पर सूखा एरिया होता है वहाँ पर उसको हम लोग कहते हैं कल्लर या फिर धूर मिट्टी भी आप इसको लोग, लोग सॉरी आप लोग इसको कह सकते हो। आगे हम लोग बात करते हैं, हमने खादर बांगर जान ही लिया, ये नदी है, ठीक है। और जलोढ़ मिट्टी में आप लोग क्या क्या उगा सकते हो, धान, गेहूं, गन्ना, दलहन, तिलहन आदि खेत आप लोग इसमें उगा सकते हो। देखो अगर आपके खेत में या फिर मिट्टी की हम लोग यहाँ पर स्पेशली बात कर रहे हैं, अगर मिट्टी में नाइट्रोजन की कमी होती है तो आप लोग उसमें कोई भी दलहन फसल उगा सकते हो। मतलब दलहन फसल ऐसी है कि अगर आप लोगों ने एक बार कोई भी दलहन मतलब कोई भी दाल खेत में बो दी तो ये समझो कि वो एक बार की बुआई में ही आपके खेत में नाइट्रोजन की मात्रा को पूरी कर देता है, ठीक है। तो सेकंड नंबर पर हम लोग बात करते हैं काली मिट्टी की। ये काली मिट्टी की अब हम लोग बात करते हैं, जलोढ़ मिट्टी की हम लोगों ने बात कर ली, सेकंड नंबर पर है जलोढ़, वो सॉरी काली मिट्टी। काली मिट्टी की अगर हम लोग बात करें तो इसको रेगिर मिट्टी, रेगुर मिट्टी या कपास मिट्टी भी कहते हैं। देखो आपके एग्जाम में सिर्फ सीधे सीधे क्वेश्चन ज़्यादातर यही बनता है कि काली मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? काली मिट्टी का को या फिर पूछ सकता है कि कपासी मिट्टी किसे कहते हैं? काली मिट्टी को कहते हैं। अच्छा, कपासी मिट्टी से आपकी समझ में कुछ आ रहा होगा, मुझे उम्मीद है। कपासी मिट्टी का मतलब है कि इसमें कपास बहुत अच्छी होती है। इसे अंतर्राष्ट्रीय रूप में उष्णकटिबंधीय चरनोजम भी कहते हैं। उष्णकटिबंधीय चरनोजम भी कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। यह भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने यहाँ पर सर्कल में इसको बंद कर दिया। इसका ब्लैक रंग होता है, काला रंग होता है और कपास की खेती के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। ये क्वेश्चन पता नहीं कितनी बार पूछ लिया। इसका निर्माण ज्वालामुखी लावा से होता है, ठीक है, आप अपक्षरण से होता है और अपरदन से, यानी कि जो आपकी ज्वालामुखी से बने पहाड़ पर्वत होते हैं या फिर जो ज्वालामुखी लावा से पठार बनते हैं, उनके घिसने से ये मिट्टी बनती है। इसमें मैग्नेटाइट, लोहा, एल्यूमिनियम सिलिकेट और ह्यूमस, ये सारी सारी चीज़ें होती है। इसकी उपस्थिति के कारण इसका रंग काला होता है, मतलब इनकी वजह से ही इसका रंग ब्लैक पड़ जाता है। इसमें नमी धारण करने की बहुत ही अक्षमता होती है, मतलब ये मिट्टी ऐसी है कि ये पानी को बहुत ज़्यादा सोखती है और इसमें कपास की खेती अच्छे से होती है, आपको पता ही है। और जो आपके मोटे अनाज है जैसे तिलहन, सूरजमुखी, सब्जी, खट्टे फल, खट्टे फल की अगर मैं बात करूँ जैसे अंगूर, संतरा, और आपको एक चीज़ पता होगा कि संतरा और अंगूर के लिए फेमस है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र का नागपुर साइड ये, ठीक है ना। तो इस प्रकार की मिट्टी सर्वाधिक महाराष्ट्र में होती है। महाराष्ट्र आपको ध्यान रखना है, ये भी आपसे पूछा जाता है। तो इसको मैं सर्कल में बंद कर देता हूँ। महाराष्ट्र में पाई जाती है। इसे दक्कन ट्रैप से बनी मिट्टी भी कहते हैं, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। इस मिट्टी में लोहा, चूना, potash, aluminium, calcium, magnesium, carbonate प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जबकि नाइट्रोजन की यहाँ पर कमी होती है और फास्फोरस और कार्बनिक तत्वों की भी यहाँ पर कमी होती है। मैंने आपको बताया था कि नाइट्रोजन की कमी है ना, तो आप दाल दलहन फसल का उसमें दलहन फसल को बुआई कर दो तो नाइट्रोजन की मात्रा पूरी हो जाती है। प्रायद्वीपीय काली मिट्टी को सामान्यतः तीन भागों में डिवाइड किया गया है। अगर ये तीन भाग आपको याद भी ना रहे तो कोई बड़ी बात नहीं है, बस जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मैंने आपको यहाँ पर बता दी, ठीक है। इसके तीन पार्ट्स की अगर हम लोग बात करें तो पहला ये है कि छिछली या फिर काली मिट्टी हम लोग इसको कहते हैं। पहले पार्ट का नाम है छिछली या फिर काली मिट्टी। सेकंड पर हम लोग बात करते हैं, ये सेकंड है मध्यम काली मिट्टी, और तीसरी की अगर हम लोग बात करें तो गहरा काली मिट्टी, ठीक है ना। बस तीन पार्ट्स ही आपको उसके याद रखने हैं, छिछली काली मिट्टी, और आगे अगर हम लोग बात करें मध्यम काली मिट्टी और गहरा काली मिट्टी, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी। थर्ड नंबर पर हम लोग बात करें हैं लाल मिट्टी की, रेड कलर से इसको देख लेते हैं। तीसरी मिट्टी हमारी लाल मिट्टी, देखो आठ मिट्टी है, तीसरी मिट्टी हमारी लाल मिट्टी है। सामान्य देखो, सामान्य से लेकर भारी वर्षा वाले क्षेत्रों में प्राचीन क्रिस्टलीय अक्षरों के अपक्षरण या फिर अपरदन की अगर हम लोग बात करें, अपरदन का मतलब होता है किसी चीज़ को काट काट कर घिस घिस कर बनाना।
इससे इसका निर्माण होता है और ये मिट्टी अधिकतर दक्षिण भाग में मिलती है। इसका लाल रंग लौह ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण होता है। ये लाल रंग की मिट्टी होती है और लाल रंग इसका क्यों होता है? क्योंकि इसमें लौह ऑक्साइड होते हैं। ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। यह अपेक्षाकृत कम उपजाऊ मिट्टी है, मतलब इतनी उपजाऊ मिट्टी नहीं है और इसमें पानी की आवश्यकता होती है। ये मिट्टी लगभग पूरे तमिलनाडु एरिया में है, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, महाराष्ट्र और उड़ीसा के कुछ हिस्सों में पाई जाती है। और ये उस मतलब ज़्यादातर ये तटीय भागों में पाई जाती है। ये चीज़ आप ध्यान रखना, जहाँ पर ज़्यादा वर्षा वगैरह होती है वहाँ पर ये होती है। ऊंचे क्षेत्रों में यह बाजरा, मूंगफली, आलू के लिए उपयुक्त है। वहीं अगर निम्न क्षेत्र यानी कि नीचे वाले जो क्षेत्र है, जैसे एक तो पहाड़ी वाला एरिया हो गया और एक मैदानी एरिया हो गया, इसकी यहाँ पर बात करिए। निम्न क्षेत्र मतलब मैदानी एरिया, यहाँ पर चावल, रागी, तंबाकू सब्जियों के लिए उपयुक्त है। देखो, इस मिट्टी में घुलनशील लवणों की पर्याप्तता होती है और परंतु फास्फोरिक अम्ल, कार्बनिक तत्व, जैविक पदार्थ, चूना, नाइट्रोजन की कमी इसमें पाई जाती है। बस आपको यहाँ पर एक चीज़ याद रखनी है, ये क्रिस्टलीय सेलों के घिसने से बनती है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। और ये लोह ऑक्साइड के कारण लाल होती है और ज़्यादातर प्रायद्वीप पठारों में और उस एरिया में ही मिलती है जहाँ पर अधिकतर वर्षा होती है। लेटराइट मिट्टी की हम लोग बात कर लेते हैं। ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए वैसे, ठीक है, यहाँ पर हम लोग फालतू बात नहीं करेंगे। इस मिट्टी का अध्ययन सबसे पहले एफ बुकानन द्वारा 1905 में किया गया था और ये मुख्यतः प्रायद्वीप भारत के पठारों के ऊपरी भागों में विकसित हुई है लेटराइट मिट्टी। प्रायद्वीप जो पठार है, देखो जैसे हमारा इंडिया का ये प्रायद्वीप पठार भाग है, वैसे तो ये हमारा इंडिया है पूरा, मैप में नहीं बना सकता भाई, मैप तो मैं बिल्कुल भी नहीं बना सकता। हम प्रायद्वीपीय पठार की बात कर लेते हैं। ये हमारे इंडिया का नीचे वाला हिस्सा है ये, और ये प्रायद्वीपीय पठार इसको बोलते हैं। इसके ऊपर ये मिट्टी पाई जाती है। प्रायद्वीपीय भारत के पठारों के ऊपरी भाग पर ये मिट्टी विकसित हुई है, जहाँ पर 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है, ठीक है। चूना और जो सिलिका बोलते हैं आपका, सिलिका होता है रेत। चूना और रेत के निक्षालन से इस, इसकी उत्पत्ति होती है। निक्षालन मतलब जब बहुत ज़्यादा बारिश होती है ना, 200 सेंटीमीटर वर्षा काफ़ी होती है, जहाँ पर अधिक वर्षा होती है तो नीचे से मिट्टी निकल जाती है और वहाँ पर चूना सिलिका की मात्रा बढ़ जाती है, उससे इसकी उत्पत्ति होती है। इस प्रकार की मिट्टी में सामान्यतः झाड़, चारागाह, परंतु उर्वरक का उपयोग करके इसमें चावल, रागी, काजू आदि फसलें कर हम लोग कर सकते हैं। इसमें लौह ऑक्साइड और एल्युमिनियम ऑक्साइड की प्रचुरता होती है, परंतु नाइट्रोजन, फास्फोरिक अम्ल, पोटास, चूना और कार्बनिक तत्वों की कमी होती है। ये मिट्टी केरल, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, असम, मतलब वही इस मतलब इस एरिया के जितने भी राज्य हैं वहाँ पर इसको पाया जाता है।
और मिट-, लेटराइट मिट्टी को भी कण के आधार पर तीन हिस्सों में डिवाइड किया गया है। ये चीज़ आपके लिए बिल्कुल भी इम्पोर्टेंट नहीं है, फिर भी मैं आपको एक बार इसके बारे में बता देता हूँ। एक भूजलीय मिट्टी, गहरी लाल लेटराइट मिट्टी और श्वेत लेटराइट मिट्टी, ठीक है ना। ये मिट्टी, ये बस ये नाम आपको यहाँ पर याद रखने हैं, बाकी इसमें कुछ भी इम्पोर्टेंट नहीं है। आगे हम लोग बात कर लेते हैं पर्वतीय मिट्टी के बारे में और शुष्क और मरुस्थलीय मिट्टी। पर्वतीय मिट्टी के बारे में हम लोग पहले देख लेते हैं। इसे वनीय मृदा मिट्टी भी कहते हैं, क्योंकि पर्वत पर ज़्यादातर क्या होता है, पेड़ ही होते हैं, तो वनीय मृदा भी इसको हम लोग कहते हैं। इस प्रकार की मिट्टी हिमालय की घाटियों में ढलानों पर पाई जाती है और ये निर्माणाधीन मिट्टी है, मतलब ये वो मिट्टी है जो अभी बन ही रही है, मतलब बनने में इस, मतलब ये अभी तक पूर्ण तरीके से बनी नहीं है। इसका पूर्ण रूप से अध्ययन नहीं हुआ और ह्यूमस की बहुत ज़्यादा इसमें अधिकता होती है। देखो, हमने जलोढ़ मिट्टी पढ़ी थी, वहाँ पर ह्यूमस की कमी थी, तब भी प्रॉब्लम थी। यहाँ पर ह्यूमस की बहुत ज़्यादा मात्रा है और तब भी दिक्कत है, यानी कि ह्यूमस अगर बहुत ज़्यादा है तो आपकी जो मिट्टी है उसको एसिडिक कर देगा, अम्लीय कर देगा, और बहुत कम है तो फिर उसमें आपकी फसल अच्छे से नहीं हो पाएगी। तो ह्यूमस एक बैलेंस अगर रहे हमारी मिट्टी में तो ही अच्छा है। इस प्रकार मिट्टी चाय, कॉफ़ी, मसाले, उष्णकटिबंधीय फलों की खेती के लिए होता है। भाई पहाड़ों में क्या होता है, चाय, कॉफ़ी, मसाले, यही चीज़ होती है पहाड़ों में। तो ये जो आपका पर्वतीय मिट्टी है ये इन्हीं फसलों के लिए सफिशिएंट है, मतलब इन यही फसलें इसमें अच्छे से उगाई जाती है। इस प्रकार की मिट्टी जम्मू कश्मीर से लेकर अरुणाचल प्रदेश, मतलब जो हमारा पहाड़ी एरिया है उस सारे के सारे एरिया में ये मिट्टी पाई जाती है। शुष्क और मरुस्थलीय मिट्टी की हम लोग बात कर लेते हैं। इस प्रकार की मिट्टी अरावली पर्वत और सिंधु घाटी के मध्यवर्ती क्षेत्रों में पाई जाती है। अरावली जो आपका वो राजस्थान में है, राजस्थान में अरावली है, और मरुस्थल कहाँ पर है, थार मरुस्थल हमारा राजस्थान में है, तो उसी एरिया की हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं। ये विशेषतः पश्चिमी राजस्थान और उत्तरी गुजरात, भाई राजस्थान के पास या नहीं, राजस्थान है इधर गुजरात है, तो इस एरिया की ये लोग बात कर रहे हैं। ये पश्चिमी राजस्थान और उत्तरी गुजरात की यहाँ पर बात हो रही है। हरियाणा में, पश्चिम उत्तर प्रदेश में मिलती है और इस मिट्टी को बालू की मात्रा बहुत अधिक होती है। मरुस्थलीय मिट्टी है तो मरुस्थल में रेत ही होता है। ज्वार जैसे मोटे अनाज इसमें पाए जाते हैं, ठीक है। अनाज की खेती होती है इसमें मोटे अनाज जैसे ज्वार, बाजरा, ये सारी सारी चीज़ें। इन मिट्टियों में घुलनशील लवणों की फास्फोरस की मात्रा बहुत अधिक होती है, जबकि कार्बनिक तत्व और नाइट्रोजन की इसमें बहुत कमी होती है। तो इसमें भी नाइट्रोजन की कमी है, फसल तो इसमें हम लोग कहाँ ही कर लेंगे।
आगे हम लोग बात कर लेते हैं लवणीय और क्षारीय मिट्टी के बारे में। यह एक अंतः क्षेत्रीय मिट्टी है जिसका विस्तार सभी जलवायु प्रदेशों में होता है, मतलब लगभग हर जगह पर इसका निर्माण होता है। यह मिट्टी राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, तमिलनाडु शुष्क व अर्ध शुष्क प्रदेशों में विस्तृत होती है। मतलब ये मिट्टी तो आपको हर जगह पर मिल ही जाएगी आराम से बिल्कुल। सोडियम में सोडियम और मैग्नीशियम की अधिकता इसमें होती है। सोडियम और मैग्नीशियम इसमें बहुत ज़्यादा होती है, इस कारण ये लवणीय मिट्टी तथा कैल्शियम और पोटेशियम की अधिकता के कारण क्षारीय हो जाती है। देखो सोडियम तो आपको पता ही है नमक होता है, जब नमक होगा तो आप क्या होगी, वो लवणीय हो जाएगी। और कैल्शियम और पोटेशियम अधिक होने के कारण क्या होती है, क्षारीय होती है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। यह खेती के लिए उपयुक्त नहीं है, इसमें आप लोग कुछ भी खेती नहीं कर सकते। इसको स्थानीय भाषा में रेह, कल्लर, रकार, उर्सर, कारलिया, चौपेन आदि इसको नाम से पुकारते हैं। तो ये आपको यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। मैं एक बार इसको बंद कर देता हूँ। ये चीज़ जो नेम इन्होंने यहाँ पर दिए हैं, ये नाम आपको यहाँ पर याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। बस आपको ज़्यादातर नाम ही पूछता है वो। पिट एवं दलदली मिट्टी के बारे में हम लोग बात करते हैं। पिट एवं दलदली मिट्टी, इस प्रकार की मिट्टी का निर्माण अत्यधिक आर्द्रता वाली दशाओं में होता है। देखो पिट या दलदली से आप लोग देख सकते हो, दलदल कहाँ पर होती है, जहाँ पर पानी अधिक होता है। तो पानी अधिक होता होगा तो आर्द्रता अधिक होगी, नमी, नमी की लोग बात कर रहे हैं, तो अत्यधिक आर्द्रता वाली दशाओं में ये मात्रा बड़ी मात्रा में कार्बनिक तत्वों के जमाव के कारण होती है। ये मुख्य रूप से मुख्य रूप से तटीय प्रदेशों में होती है। मतलब जो तटीय प्रदेश है जैसे तमिलनाडु, केरल, ये सारे तटीय प्रदेश है, इनमें ये पाई जाती है। और जब तटीय प्रदेश है तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि समुद्र में क्या होता है, समुद्र में तो नमक ही होता है, और जब नमक होता है तो ये मिट्टी कैसी होगी, ये लवणीय मिट्टी होगी। इसमें घुलनशील लवणों की पर्याप्तता बहुत अधिक होती है। फास्फोरस व पोटास की कमी इसमें रहती है। ये मिट्टी खेत के लिए बिल्कुल भी अनुपयुक्त है। <clears throat> Sorry, इसमें आप लोग मिट, इस मिट्टी में आप लोग खेती तो बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं कर सकते। और फेरस आयरन होने के कारण इसका रंग नीला होता है। देखो ये ये चीज़ बिल्कुल आपको ध्यान रखने की, कौन सी मिट्टी नीले रंग की होती है और किस वजह से होती है, फेरस आयरन की वजह से ये मिट्टी जो है नीला इसका रंग पड़ जाता है। और ये अम्लीय स्वभाव की मृदा होती है तथा इस पर अम्लीय स्वभाव की मिट्टी होती है, ये चीज़ आप याद रखना। इस प्रकार की मिट्टी बिहार, उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा राज्य में मिलती है। ठीक है, आगे हम लोग बात करते हैं, ये लास्ट स्लाइड है और यहाँ पर कुछ तथ्य हैं इंपॉर्टेंट जो आपसे पूछे जाते हैं। मिट्टी का रंग मैग्नीशियम की वजह से पीला होता है।
अगर आपसे पूछ ले कि मिट्टी का रंग पीला किस वजह से होता है तो मैग्नीशियम की वजह से येलो कलर होता है। मालाबार तट पर केरल के पश्च जल में पाई जाने वाली मिट्टी जो होती है वो पिट या मर्दा मिट्टी हो, होती है, पिट मर्दा होती है, इसको कारी भी हम लोग कहते हैं। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ये आपका यहाँ पर केरल है और ये मालाबार तट है, ये यहीं पर बात कर रहे हैं। फलों को शीघ्र पकाने में फास्फोरस की बहुत ही भूमिका होती है। जैसे आपका आम, केला, अगर इनको बहुत ही जल्दी पकाना है तो वहाँ पर फास्फोरस का ही यूज़ किसान लोग करते हैं, या जो फल विक्रेता होते हैं वो इनका फास्फोरस का यूज़ करते हैं। वायुमंडल के देखो ये यहाँ पर गलत लिख रहा है, ये नाइट्रोजन होगा, ठीक है ना, ये जो शब्द लिख रहा है नाइट्रोजन होगा एक्चुअली, यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है तो कोई नहीं। वायुमंडल के नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने वाली दलहन फसलें चना, मटर, मूंग आदि है। मैंने आपको बताया था ना, मतलब अगर आपके खेत में नाइट्रोजन की कमी है तो आप लोग कुछ भी दलहन फसल बो सकते हो, जैसे चना, मटर, मूंग आदि कुछ भी आप लोग बो सकते हो। परत अपरदन को किसान की मौत भी कहा जाता है। देखो अगर आपसे ये सीधा का सीधा स्टेटमेंट पूछ सकता है, आप लोग कंफ्यूज मत होना कि किसान की मौत किसे कहा जाता है। किसान की मौत कहा जाता है आपका डेथ ऑफ फार्मर, परत अपरदन, मतलब अगर कोई मिट्टी भाई घिस रही है तो वो किसान की डेथ इसको बोलते हैं। चंबल नदी अक्षेत्र अवनालिका अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित है, तो चंबल नदी अक्षेत्र अवनालिका अपरदन से प्रभावित है। तो ये हमारी मिट्टी कंप्लीट हो गई। आटो मिट्टी के बारे में हम लोग ने यहाँ पर देखा, और जो जो चीज़ें मैंने सर्कल में बंद करी है वो चीज़ आप लोग बहुत ही ध्यान से देखना, बाकी इसमें कुछ भी ज़्यादा पढ़ने का नहीं है, जो चीज़ मैंने सर्कल में है वही इम्पोर्टेंट है। तो उम्मीद करता हूँ ये सेशन आपको पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों में भी इसको शेयर कर देना। थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।